केतन बस दूर खड़ा होकर पल्लवी को देख रहा था, जो सबके जूठे बर्तन धो रही थी। केतन मन ही मन बहुत दुखी हो रहा था।
मैं तो पल्लवी से प्यार करता था, इसीलिए जिद करके उससे शादी करी। मैं उसे प्यार और दुनिया की हर खुशी देना चाहता था, पर मेरी वजह से आज उसकी ये हालत हो गई।
केतन वहां से अपने कमरे में चला गया और बेड ठीक करने लगा, जिससे जब पल्लवी आए तो आराम से सो सके। वो उसका इंतजार करने लगा। थोड़ी देर में पल्लवी कमरे में आ गई। वो बहुत थकी हुई लग रही थी। केतन उसके पास आया।
पल्लवी, मैंने ये बेड सेट कर दिया है, तुम यहाँ सो जाओ। मैं जानता हूँ कि मेरी मौजूदगी तुम्हें पसंद नहीं आएगी, इसलिए मैं गेस्ट रूम में जाकर सो जाऊंगा।
पल्लवी ने उसकी बात को कोई तवज्जो नहीं दी और जमीन पर लेट गई। उसे ऐसे जमीन पर लेटा देख केतन ने पूछा,
तुम यहाँ जमीन पर क्यों लेटी हो? मैंने कहा ना, मैं कमरे से बाहर चला जाऊंगा।
अरे नहीं रईसज़ादी, मेरी ना इतनी औकात नहीं, ना मेरे शरीर को इतने मखमली गद्दों पर सोने की आदत। और वैसे भी तुम्हारी माँ और बहन मुझे बता गई है कि ये कितने कीमती हैं, जिन पर सोने के लिए मैंने तुम्हें फंसाया है। ये कहकर पल्लवी करवट लेकर लेट गई। केतन पल्लवी की बात सुनकर हैरान था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे जिससे वो पल्लवी के चेहरे पर एक मुस्कान ला सके। अगली सुबह पल्लवी अपने कमरे में बैठी थी कि तभी उसके फोन पर एक कॉल आई। हेलो।
हेलो, मेरी पल्लवी जी से बात हो रही है?
जी बोल रही हूँ।
मैं एचआर कॉलेज ऑफ साइकोलॉजी का डीन रमेश माथुर बोल रहा हूँ।
HR college of psychology? Pallavi मन में सोचती है, इतने बड़े कॉलेज से मेरे पास कॉल क्यों आई है, वो भी डीन की। पल्लवी सोच में पड़ गई। जी सर कहिए।
हमारे यहाँ साइकोलॉजी के प्रोफेसर की जगह खाली है। हमने आपकी सीवी देखी है, तो हम चाहते हैं कि आप हमारे यहाँ इंटरव्यू दे दें आकर।
पल्लवी को उनकी बात समझ नहीं आ रही थी। उसने सोचा, इतने बड़े कॉलेज से डायरेक्ट मेरे पास कॉल कैसे आ रहा है, वो भी डीन का, जबकि मैंने अप्लाई भी नहीं किया। उसे थोड़ा अजीब लगा। पल्लवी ने थोड़ा सोचकर बोला, thank you so much for the opportunity sir, पर क्या मैं ये जान सकती हूँ कि आपको मेरा नंबर कहाँ से मिला, क्योंकि मैंने तो अप्लाई नहीं किया।
आपके पुराने कॉलेज में कॉन्फ्रेंस हुई थी, वहां पर हमारा कॉलेज भी आया था। तब हमने आपकी स्पीच सुनी थी, उसी डेटा में से आपका नंबर निकलवाया मैंने।
ठीक है सर, मुझे कब और किस दिन आना है?
अगर आप प्रिपेयर्ड हैं तो आप आज भी आ सकती हैं, दो बजे तक।
ओके। पल्लवी बहुत खुश थी। उसे याद आता है कि उसके डॉक्यूमेंट्स तो उसके घर पर ही हैं। पल्लवी सोचती है, ऐसा करती हूँ कि अंशुल से कह देती हूँ वो थोड़ी देर में मेरे डॉक्यूमेंट्स कलेक्ट करके मुझे मेरे कॉलेज के पास ही दे दे। दूसरी तरफ केतन फोन पर उसकी डीन से बात कर रहा था।
आपका काम हो गया सर, ठीक है, थैंक यू.
केतन ने फोन रख दिया। वो खुश था कि पल्लवी दिन भर घर से बाहर रहेगी और वो काम करेगी जिसमें उसे सबसे ज्यादा खुशी मिलती है। पल्लवी ने अंशुल को फोन करके डॉक्यूमेंट्स लाने को कह दिया और खुद तैयार होने लगी। घर के हॉल में अनुपम और सरिता बैठकर बात कर रहे थे।
क्या बात है, आज इतनी देर तक तुम घर में कैसे हो? आज तुम्हारी कोई पार्टी नहीं है क्या?
है तो, पर मैं क्या करूं? मेरा बेटा जो मेरे सर पर एक मुसीबत लाकर बिठा दी है, उस पर भी तो नजर रखना जरूरी है। अगर मेरे घर में कोई चोरी चकारी कर ली तो?
अनुपम के चेहरे पर एक तंज भरी मुस्कान आ गई थी। तभी वहां से पल्लवी तैयार होकर अपना पर्स टांग कर निकली। सरिता अनुपम से धीरे से बोली, ये फर्नीचर कहाँ चली? हाथ में पर्स लेकर जा रही है। कहीं मेरे घर का कोई सामान तो नहीं रख लिया? देखती हूँ। ए, रुक! सरिता पल्लवी की तरफ आते हुए बोली। सरिता की आवाज सुनकर पल्लवी रुक गई। कहाँ जा रही हो? काम से जा रही हूँ। तब तक केतन भी हॉल में आ गया था। फर्नीचरों के पास भी काम होते हैं? वाह! पल्लवी सरिता की बात का कोई जवाब नहीं देती। इस पर्स में क्या है? मेरा कुछ सामान है। तुम्हारे पास भी कुछ है जो तुम इस फटे पुराने पर्स में रखो? ये कहकर सरिता हंसने लगी। पल्लवी ने कुछ रिएक्ट नहीं किया। अपना पर्स खोलो। जी, अपना पर्स खोलो, तुमने सुना नहीं? मुझे देखना है कि तुम मेरे घर का कोई कीमती सामान चुरा कर तो नहीं ले जा रही हो। तभी वहां केतन आ गया।
ये क्या तरीका है मम्मा? पल्लवी कोई चोर है क्या जो आप इस तरह की बातें कर रही हैं उससे?
बस केतन, तुम्हारी जिद की वजह से हमने इस लड़की को घर में रहने दिया, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम तुम्हारी हर बात मानेंगे।
आप अपना ये तमाशा बंद कीजिए, पल्लवी को लेट हो रहा होगा।
केतन के मुंह से ये बात सुनकर पल्लवी को बहुत अजीब लगा। इसे कैसे पता कि मुझे लेट हो रहा है? कहीं इसी ने तो ये सब नहीं किया? पल्लवी ने अपना पर्स खोलकर सरिता को दे दिया।
ये तुम क्या कर रही हो पल्लवी?
अपनी तलाशी करवा रही हूँ। सरिता पल्लवी के पर्स की तलाशी लेने लगी और उसका पूरा पर्स पलट दिया, जिस वजह से सारा सामान बाहर आ गया। उसमें टूटे सौ रुपए, एक पेन और एक डायरी थी। सरिता उसे देखकर हंसने लगी। वाह, पर्स तो इतना बड़ा है तुम्हारा, और उसमें निकला क्या, ये चिल्हड़? पल्लवी को जवाब नहीं देती।
पल्लवी तुम जाओ, तुम्हें लेट हो रहा होगा। इंटरव्यू में लेट पहुंचने से इंप्रेशन खराब हो जाता है।
केतन के मुंह से अचानक ही बात निकल गई। पल्लवी समझ गई थी कि ये सब कुछ केतन के कहने पर हुआ है। इंटरव्यू? कैसा इंटरव्यू? केतन कोई जवाब नहीं देता। एक कॉलेज के प्रोफेसर की पोस्ट की कॉल आई थी, उसी का इंटरव्यू है। तुम क्या इस बंगले को होटल समझती हो जो यहाँ ऐश और आराम से रहोगी, खाओगी पियोगी और दिन भर ऐश करोगी?
बस मम्मा, बहुत हो गया। वो इंटरव्यू के लिए जा रही है, अगर उसे आशीर्वाद नहीं दे सकती तो कम से कम उसका मूड तो मत खराब करो।
सरिता गुस्से में पल्लवी को देखने लगी। पल्लवी बिना कुछ बोले जाने लगी, फिर अचानक से बोली, सही कह रही हैं आप। पल्लवी कमरे में गई और वापस से अपने पुराने कपड़े पहनकर आ गई और सरिता से बोली, आपने बिल्कुल सही कहा, यही मेरी औकात है। हम जैसे लोग यही करना डिजर्व करते हैं। ये कहकर पल्लवी किचन में चली गई और जमीन पर बैठकर सब्जी काटने लगी। सरिता भी वहां से चली गई।
तुम्हें ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है पल्लवी, उठो और इंटरव्यू के लिए जाओ।
पहली बात, आज के बाद दोबारा मेरी निजी जिंदगी में कभी दखलंदाजी मत करना। और दूसरी बात, बहुत शौक था ना तुम्हें मुझसे शादी करने का, तो उसी के सुख भोग रही हूं मैं। देखो, आज तुम्हारी वजह से मैं क्या से क्या हो गई हूँ। मेरे और मेरे परिवार के पास भले ही पैसे कम थे, पर सपने और जिंदगी में आगे बढ़ने की इच्छा बहुत थी। पर आज महल में होकर भी मायूस हूँ। खैर, अमीर ने अपनी जिद पूरी कर ली, ये सबसे ज्यादा जरूरी था। ये कहकर पल्लवी दोबारा से अपने काम में लग गई। केतन के पास शब्द नहीं थे, वे बिना कुछ कहे वहां से चला गया। दूसरी तरफ पारुल और अमन ने कॉलेज ज्वाइन कर लिया। दोनों अपने क्लास की तरफ जा रहे थे।
अमन, मुझे तो यकीन नहीं हो रहा कि हम वापस से कॉलेज में हैं। मैं बहुत खुश हूँ।
खुश तो मैं भी हूँ पारुल, बस दीदी के बारे में सोचकर डर लग रहा है, पता नहीं वो कैसी होंगी।
हाँ, चिंता तो मुझे भी उनकी हो रही है। आ, ऐसा करते हैं, शाम को उनसे मिलने चलते हैं।
गुड आइडिया।
वो दोनों क्लास की तरफ जाने लगे कि तभी आयशा अपने दोस्तों के साथ आ गई। Oh my God, the cheaters are back. Welcome back guys. Aman और पारुल उसे देखने लगे। अब ऐसे क्या देख रहे हो? वैसे एक बात बताओ, तुम लोगों को दोबारा यहाँ एंट्री कैसे मिल गई? क्योंकि हम बेकसूर थे, हमें फंसाया गया था। सच्चाई तो एक दिन सामने आनी ही थी, सो आ गई। ओह रियली? वाह, कंग्रेचुलेशंस गर्ल। वैसे एक बार जो धप्पा लग जाता है ना, फिर वो मिटता नहीं है।
छोटी लाइन के आगे अगर बड़ी लाइन खींच दी जाए तो वो अपने आप ही छोटी लगने लगती है, उसे मिटाने की जरूरत नहीं पड़ती। हम भी खुद को इस लायक बनाएंगे कि ये बात बहुत पीछे छूट जाएगी।
Oh, sympathy mode on, all the best. Ayesha ने अपना हाथ आगे बढ़ाया, फिर पीछे करते हुए कहा, ओह, गंदे हो जाएंगे, सॉरी। अमन और पारुल वहां से चले गए। उनके जाते ही आयशा अपने दोस्तों के साथ उन पर हंसने लगी। शाम हो गई थी। अमन और पारुल केतन के बंगले के पास खड़े थे। मुझे तो अंदर जाने में बहुत डर लग रहा है।
चलो वॉचमैन से बात करते हैं।
अमन और पारुल वॉचमैन के पास पहुंचे।
हाँ, क्या चाहिए? आ, वो हमारी बहन इस घर में रहती है, तो हमें उनसे मिलना है। अच्छा, कोई नौकरानी है घर में, उसके भाई बहन हो। आ, नाम बताओ, मैं बुलाता हूँ।
नौकरानी नहीं, बहू है घर की, पल्लवी। वॉचमैन उन्हें देखने लगा। कुछ वक्त से सरिता उन लोगों को वहां खड़ा देख रही थी। उसने वहां जाकर वॉचमैन से पूछा, क्या बात है राजू, कौन है ये लोग?
नमस्ते आंटी, आ, मैं अमन और ये मेरी बहन पारुल, हम यहाँ अपनी दीदी पल्लवी से मिलने आए हैं।
ओह, तो तुम लोग उसके भाई बहन हो?
जी।
हाँ आओ, मेरे साथ अंदर आओ। अमन और पारुल को सरिता के मुंह से ये शब्द अच्छा लगा। उसके पीछे घर के अंदर चले गए। आओ आओ बैठो। अमन और पारुल सोफे पर बैठ गए। पल्लवी, पल्लवी बेटा जरा बाहर तो आना, देखो तुमसे मिलने कौन आया है। सरिता की आवाज सुनकर पल्लवी बाहर आ गई। पारुल और अमन को देखकर वो बहुत खुश हो गई और उनके गले लग गई। अरे अब इन्हें खड़ा ही रखोगी, कुछ खिलाओ पिलाओ भाई। जी। पल्लवी किचन में गई और मीठा नमकीन और जूस ले आई। लो पियो।
हाँ।
अमन और पारुल ने जैसे ही जूस का ग्लास पीने के लिए उठाया कि तभी सरिता बोली, अनुपम, अनुपम जरा बाहर तो आइए, देखिए हमारे भिखारिन बहू के भूखे नंगे रिश्तेदार आए हैं। सरिता के मुंह से ये शब्द सुनकर सब हैरान रह गए। क्या गरीब होना इतना बड़ा अभिशाप है कि उसके लिए इंसान को हर कदम पर बेइज्जती सहनी पड़े? क्या पल्लवी कभी भी अपने ससुराल वालों की सोच बदल पाएगी? क्या केतन अपनी गलतियां सुधार कर कभी पल्लवी के दिल में अपनी जगह बना पाएगा? आगे की कहानी जानने के लिए देखते रहिए विवाह एक अटूट बंधन कहानी का अगला भाग सिर्फ love city पर। Thanks for watching.